हाँ है है हलो दोस्तों स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल एक्सर कूल में और आज हम बात करने वाले हैं कि जैसा कि हमने पिछला वीडियो में आपको बताया था कि हम लोगों ने एलमुनियम कोईल को वहां पे कॉपर कोईल डाला था एलमुनियम कोईल हम लोगों ने निकाल दिया था वह लिकेस था तो इसके लिए हम लोगों वहां पे कॉपर कोईल लगा थे तो आज हम जो एलमुनियम कोईल हम लोगों निकाला है आज उसी के उपर हम research करेंगे कि यह aluminum coil कैसे काम करता है और किस तरह से इसमें gas running करता है वो पूरा हम लोग उसको cutting करके दिखाएंगे तो लेके चलते हैं आपको condenser पे और आपको दिखाते हैं कि यह कैसा काम करता है सो गाइज यह हमारा condenser है aluminum coil है आप देख सकते हैं यह पूरा हमारा aluminum है और यह भी aluminum है इसमें हम लोगों ने जब research किया कि एक तो हमारा यह जो pipe होता है जो यह पतला pipe होता है कि मुश्किल से मुझे लगता कि 2 mm या उससे ज़्यादा तो नहीं होगा 2 mm का होगा तो यहां से हमारा जब guise जाता है अंदर तो यह aluminum coil हम लोगों ने इस पर research किया है तो यह देखा है कि यहां से अगर guise जाता है यहां से guise जब यह पास होता है तो फिर वापिस यहां पे एक pipe लगा होगा है तो यह pipe पूरे तरीके से खाली है या अंदर square बने हुए है कि यहां से फिर gas से वो square से फिर इसमें जाता है फिर यहां से फिर यह दो का square बनता होगा फिर यहां से दो का अगर आता है तो यहां पे दो square का फिर यह तीनों से बनता होगा क्या ऐसे gas running करता है या चार-चार का स्कॉायर होता है मुझे भी इतना इसके बारे में नौलेज नहीं है इसको क्योंकि हमने अंदर तो देखा नहीं है तो सो गाइज आज में हम लोग इसी को करने वाले हैं कि ये अंदर से कैसे ये जाता है गैस और कैसे वहां से रिटेन आता है और इसके अंदर से घूमता रहता है कॉपर का पाइप तो दीखता है आपको की ऐसा दीखता है मतलब वहां से ऐसा राउंड हो करके और पूरा गैस रणिंग करता है लेकिन ये दोनों तरफ से साइट से पाइप दिया हुआ है देख सकते हैं इधर से भी पाइप और इधर से भी पाइप पूरा पाइप दिया हुआ है और यह वन टू थी पाइप जितने भी यह अपना पाइप है यह जो ऐल्मूनियम पाइप है यह गलेंडर मशीन से हम लोग इधर भी कट करेंगे पूरा इसको आदे से कट करेंगे और यहां से भी आदा कट करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर गैस कैसा रनिंग करता है यह जो है हमारे लिए जानने के लिए बहुत जरूरी रहता है हम लोग के लिए जो टेककंशन्स इं जो आसिस्टेंट के लिए उनको देखने के लिए जदा बेतर रहा कि ็े गैस कैसा काम करता है कैसा रंइंग करता है तो सो गाइज अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को subscribe कर दिजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दिजिए ताकि आपको latest video में यह एक और वीँडियो देखने के बाद वापस हमारे वीडियो को like कर दिजिए और देखते हैं इसको cutting करके इसमें कैसा स्कॉरिय दिया हुआ आपको दिखाते हैं ग्लेंडर से cutting करके अंट आight यह आप देख सकता है यह आनो देंगे मशीन लगा लिया इक रड़न टेंगे और देखते इसके अदर क्या निकांत है यह szामिश्य द्मश्य वह तो यह देख सकते हैं गाईस यह हम लोगों ने पूरा कटिंग कर लिया यहां से और यहां पर थोड़ा सा प्रावलम हो रहा है निकालने के लिए पूरा हमारा निकल चुका है यहां पर थोड़ा और प्रावलम हो रहा है तो यहां पर हम एक थोड़ा और गलेंडर चला देते तो ये गाइस देख सकते हैं इसमें और मेहनत का भी काम है ये क्योंकि ये पूरी तरीके से हम लोगों ने निकाल लिया है तो काईज हम लोगों ने तो सोचा था वो बिल्कुल नहीं हुआ क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें कि ये ये अपना जो कॉयल होता है ये तीन भाग में है एक यहां से ये देखे पैक है जो हम लोगों ने कटिंग किया दूसरा यहां पे कटिंग हुआ है और तीसरा यहां पे ये देख सकते हैं बाकी ये वन टू थ्री फोर पाइप एक ग्यारा पॉइंट एक साथ में जो गैस हमारा रनिंग करता है आपस में फिर वहां से एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नव दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला सथा अटारा उन्हेस बीस एक्कीस फिर यहां से जो एलमुनियम हमारा जो दो एमें का है यह तीन हिस्से में दिया हुआ एक तो यह फॉर कॉल का एक यहां से आता है तो फिर इसमें जाता है तो फिर यहां से रनिंग करता है फिर यहां पे रनिंग करता है फिर यहां पे देता है तो गाइज इसके अंदर देखिए दो यह जो पाइप लगा हुआ है यह बहुत हमारा गैस रणिंग करता है सोचिए यह एक ही प्रावलम है कि अगर लीक होता है कहीं पर तो ब्रीजिंग नहीं हो पाता है बाकी इसका टेकनोलजी देखें तो इसमें एक पतला पतला हो लाए यह वन टू थी फॉर फाइफ सीक्सेवन एट नाइन टेन ऐसे मतलब कम से कम 20 हो करता है आप देख सकते हैं कि यहां से यहां तक है फिर यहां से यहां तक है यहां से यहां तक है यह पाइप यह हमारा पार्टिक्शन है इसके अंदर पार्टिक्शन होते हैं फिर यहां से यहां तक पार्टिक्शन है तो इसके अंदर से गैस हमारा इसके अंदर जाता है अलग अलग एरिया है, तीन भाग में दिया हुआ है, एक इदर, एक इदर, एक इदर, एक इदर, एक इदर, तो इस तरह हमारा Elmuneium Condenser काम करता है, हमको भी मालूम नहीं था कि अंदर क्या है, या कैसे काम करता है, तो इसके लिए, गाइस हम लोगों ने इसको cutting करके दिखाया कि इसके अंदर कैसे काम करता है, कितना बारी की होल होता है, और सिर्फ आपको दिखाने के लिए, तो आप लोग समझ गया होंगे, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और बेल आ